हेलो एवरीवन, द पाठशाला की NCERT सीरीज़ के Geography marathon में आप सभी का स्वागत है। इस सीरीज़ के पिछले वीडियोस में हम सिक्स्थ क्लास के चैप्टर वन, टू और थ्री को कवर कर चुके हैं, जिसमें हमने पढ़ा earth और सोलर सिस्टम के बारे में, ग्लोब्स के बारे में, लैटिट्यूड और लॉन्गिट्यूड के बारे में और earth के मोशन के बारे में, यानी दिन क्यों होते हैं, रात क्यों होती है, ये सारी चीज़ें हमने जानी पिछले वीडियोस में। तो I hope कि आप वो वीडियोस देख चुके होंगे। अगर आपने वो वीडियोस अभी तक नहीं देखे तो उनकी लिंक्स डिस्क्रिप्शन में दी हुई हैं, आप वहां से जाकर वो वीडियोस देख सकते हैं। क्योंकि अगर हमें चीज़ें बेसिक से समझनी है तो हमें एक सीक्वेंस में चलना होगा ताकि हम चीज़ों को प्रॉपरली रिलेट कर पाएँ और आगे की चीज़ों को आसानी से समझ सकें। वीडियो को शुरू से लेके आखिर तक देखिएगा, कोई भी छोटी से छोटी डिटेल भी आपसे मिस ना हो, क्योंकि ये सारी बहुत ही बेसिक चीज़ें हैं। अगर अभी आपने यहाँ पर कोई भी डिटेल मिस की तो ये चीज़ें आपके लिए आगे जाकर बड़ी प्रॉब्लम क्रिएट करेंगी और आपको अगले चैप्टर्स और बाद में आने वाले टॉपिक्स में भी काफ़ी दिक्कत आ सकती है। तो आइए बिना कोई भी टाइम वेस्ट किए शुरू करते हैं Chapter 4 मानचित्र। पिछले चैप्टर में हमने ग्लोब के बारे में पढ़ा था कि earth का एक छोटा मॉडल है। जब हमें earth के बारे में पढ़ना हो कुछ या जानना हो तो हम ग्लोब को देख सकते हैं और उसकी हेल्प से हम चीज़ों को जान सकते हैं। लेकिन इसमें कुछ लिमिटेशंस हैं या कमियां हैं। वो ये कि अगर हमें पूरे earth की जगह किसी छोटे पार्ट के बारे में पढ़ना हो, जैसे पूरी earth की जगह हमें सिर्फ कोई एक देश देखना हो, देश के अंदर किसी स्टेट या राज्य को देखना हो, ज़िले को देखना हो, गांव को देखना हो, नदी या झीलों को देखना हो, तब ग्लोब हमारे काम नहीं आता। ऐसे टाइम पे हम यूज़ करते हैं मैप या मानचित्र। अब मैप क्या होता है? earth या इसके किसी पार्ट का जब हम फ्लैट सरफेस या समतल जगह पर स्केल या पैमाने की हेल्प से चित्र बनाते हैं तो इसे हम कहते हैं मैप या मानचित्र। ड्राइंग या चित्र हम सभी समझते हैं, लेकिन इसमें बात की गई है पैमाने या स्केल की। इसके बारे में हम इसी चैप्टर में आगे अभी पढ़ेंगे। earth हम सभी जानते हैं कि गोल है, इसलिए इसे पूरी तरीके से तो फ्लैट सरफेस पे नहीं बनाया जा सकता, लेकिन फिर भी बहुत ज़्यादा हद तक जो Maps होते हैं या मानचित्र होते हैं वो इसे सही तरीके से शो करते हैं। Maps हमारी कई जगह हेल्प करते हैं। कुछ Maps ऐसे हैं जिसमें किसी एक छोटी जगह को दिखाया गया हो और बहुत कम जानकारी दी गई हो। कुछ Maps ऐसे होते हैं जिसमें लगभग एक किताब के बराबर जानकारी दी गई हो। और जब हम ऐसे कई तरह के Maps को एक साथ इकट्ठा करते हैं तो इनसे बनता है एक एटलस। और जिस तरह Maps अलग-अलग तरीके के होते हैं वैसे ही एटलस भी कई तरीके के होते हैं। Maps का फ़ायदा ये है कि ये हमेशा ग्लोब से ज़्यादा जानकारी देते हैं और इन्हें ग्लोब की तरह बार-बार मूव करके या घुमा कर नहीं देखना पड़ता। जैसा कि हमने अभी जाना कि Maps कई तरह के हैं, तो आइए अब Maps के टाइप्स के बारे में बात करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर दिया गया है फिजिकल मैप या भौतिक मानचित्र। जिन Maps में हमें पृथ्वी के फिजिकल फीचर्स या भौतिक खूबियाँ दिखाई दें, जैसे कि नदियाँ, पहाड़, प्लेन्स यानी कि मैदान और प्लेट्यूज यानी कि पठार। इन्हें ही हम कहते हैं फिजिकल या रिलीफ Maps और हिंदी में हम कहते हैं इन्हें भौतिक या उच्चावच मानचित्र। दूसरा टाइप है पॉलिटिकल Maps या राजनीतिक मानचित्र। इनके नाम से ही हम इन्हें समझ सकते हैं। ये वो Maps हैं जिनमें हमें देशों के बीच की बाउंड्रीज या सीमाएँ दिखाई गई हों, स्टेट्स या राज्यों के बीच की सीमाएँ दिखाई गई हों, शहरों की सीमाएँ दिखाई गई हों या गांव की सीमाएँ दिखाई गई हों। तीसरा टाइप है थीमेटिक Maps या थीमेटिक मानचित्र। ये थीमेटिक वर्ड आया है थीम से, जिसका मतलब होता है विषय वस्तु। ये वो Maps हैं जिनमें कुछ खास जानकारी दी जाती है। जैसे कुछ Maps एक किसी पर्टिकुलर जगह के रोड्स के बारे में बताते हैं, कुछ Maps वहाँ पर होने वाली बारिश के बारे में बताते हैं, कुछ Maps में बताया जाता है कि यहाँ पर जंगल कौन-कौन सी जगह पर है, कुछ Maps में इंडस्ट्री या उद्योगों की जानकारी दी हुई होती है। और जिस तरह की जानकारी जिस मैप में दी गई होती है वैसा ही उसका नाम होता है। जैसे अगर कोई मैप किसी जगह पर बारिश के बारे में बताता है तो उसे रेनफॉल मैप या वर्षा मानचित्र कहते हैं। अब हम बात करेंगे Maps के कंपोनेंट्स यानी कि अंशों की, यानी किस किस चीज़ से मिलकर एक मैप बनता है। मेनली हमें किसी भी मैप में तीन चीज़ें देखने मिलती हैं, distance यानी कि दूरी, डायरेक्शन यानी कि दिशा और सिंबल यानी कि प्रतीक या चिन्ह। सबसे पहले हम बात करेंगे distance या दूरी की और इसके साथ ही हम जानेंगे स्केल या पैमाना क्या होता है। देखिए, हमने अभी देखा कि जो मैप या मानचित्र हैं ये एक तरह की ड्राइंग होते हैं जो कि पूरे वर्ल्ड या इसके एक पार्ट को एक पेपर पे दिखाता है। मतलब हम किसी बड़े एरिया को एक छोटे से पेपर पे रिप्रेजेंट करते हैं या दिखाते हैं, इसलिए हम कहते हैं मैप छोटे स्केल पे या पैमाने पर बनाए जाते हैं। इन Maps को या ड्राइंग्स को इस तरीके से छोटा करके बनाया जाता है कि जो दूरियाँ हों वो एक्चुअल रहें, यानी कि मैप में कागज़ पे जो दूरियाँ दिखाई गई हैं वो उन दूरियों को दिखाएँ जो एक्चुअल में हैं जिस जगह का हमने मैप बनाया हुआ है। इसलिए एक्चुअल में जो दूरियाँ हैं इन्हें मैप पर दिखाने के लिए हम स्केल का यूज़ करते हैं या पैमाने का यूज़ करते हैं। स्केल या पैमाना ज़मीन पर दी गई दूरी और मैप में दिखाई गई दूरी, इन दोनों के बीच का रेशियो या अनुपात होता है। हम एक एग्जाम्पल की हेल्प से इसे समझ सकते हैं। जैसे मान लीजिए आपके घर और आपके ऑफिस के बीच की दूरी है 10 किलोमीटर, लेकिन हम ये 10 किलोमीटर पेपर पे तो नहीं दिखा सकते हैं। तब हम मान लेंगे कि आपके घर और ऑफिस के बीच की दूरी है 1 सेंटीमीटर, यानी कि जो हमारी ड्राइंग होगी इसका स्केल हो जाएगा 1 सेंटीमीटर बराबर 10 किलोमीटर, यानी कि जो आपके पेपर पर 1 सेंटीमीटर है ये ज़मीन पर असली में 10 किलोमीटर को शो करेगा। इसलिए किसी भी मैप या मानचित्र में स्केल या पैमाना बहुत इंपॉर्टेंट होता है। अगर आपको किसी मैप या मानचित्र का पैमाना पता चल गया तो आप उसकी हेल्प से असली में जो दूरियाँ हैं उनका भी पता लगा सकते हैं। अगर हम सिर्फ स्केल या पैमाने की बात करें तो इसमें भी दो तरीके के Maps होते हैं। पहला है स्मॉल स्केल मैप या छोटे पैमाने वाला मानचित्र। ये वो Maps हैं जहाँ पर हम कॉन्टिनेंट या महाद्वीप को या फिर देश को दिखाते हैं और यहाँ पर हम बहुत ही छोटे स्केल या पैमाने को लेते हैं। फॉर एग्जांपल, यहाँ पर पाँच सेंटीमीटर मैप पे असली में 500 किलोमीटर को दिखाता है। दूसरा टाइप है लार्ज स्केल मैप या बड़े पैमाने वाले मानचित्र। जब हमें किसी छोटे एरिया या छोटे शहर को दिखाना होता है तब हम इस तरह के Maps का यूज़ करते हैं। यहाँ पर हम काफ़ी बड़ा स्केल या पैमाना लेते हैं। फॉर एग्जांपल, मैप में पाँच सेंटीमीटर शो करेगा ज़मीन पे 500 मीटर को। अगर हम लार्ज स्केल मैप या बड़े पैमाने वाले मानचित्रों की बात करें तो ये बहुत ही डिटेल्ड होते हैं, इनमें ज़्यादा जानकारी होती है as compare to small scale maps. अब हम बात करेंगे डायरेक्शन या दिशा की। देखिए, ज़्यादातर Maps में राइट हैंड साइड ऊपर की तरफ एक एरो बना होता है और उसके साथ एन लिखा होता है, और अगर मैप हिंदी में है तो उसमें ऊ लिखा होता है जो कि नॉर्थ या उत्तर दिशा को दिखाता है। और अगर हमें नॉर्थ दिशा के बारे में पता है तो हम ईस्ट, वेस्ट और साउथ यानी कि पूर्व, पश्चिम और दक्षिण के बारे में भी पता लगा सकते हैं। ये जो चार दिशाएं हैं, नॉर्थ, ईस्ट, वेस्ट, साउथ यानी कि पूर्व, पश्चिम, उत्तर, दक्षिण, इन्हें हम कहते हैं कार्डिनल पॉइंट्स या प्रधान दिग्बिंदु। और इन चारों दिशाओं के बीच में भी चार दिशाएं होती हैं जैसा कि हम देख सकते हैं, और इनकी हेल्प से हम किसी भी प्लेस को या किसी भी जगह को अच्छी तरह से लोकेट कर पाते हैं या उसका पता लगा पाते हैं। देखिए, डायरेक्शन या दिशाओं का पता हम कंपास या दिक् सूचक की हेल्प से लगा सकते हैं। इसकी जो मैग्नेटिक नीडल या चुंबकीय सुई है यह हमेशा नॉर्थ साउथ यानी कि उत्तर दक्षिण की ओर इशारा करती है। तो यहाँ पर हमारा चैप्टर ख़त्म होता है। आई होप आपको ये चैप्टर अच्छी तरह से समझ में आया होगा। और नेक्स्ट वीक में हम लोग पढ़ेंगे major domains of the earth यानी कि पृथ्वी के परिमंडल, जो कि क्लास सिक्स का चैप्टर फाइव है। इसके अलावा हमारे हिस्ट्री सीरीज़ के वीडियोस भी चैनल पर अवेलेबल हैं, जिन्हें आप डिस्क्रिप्शन में दी हुई लिंक की हेल्प से देख सकते हैं। अगर आपको इस चैप्टर में कोई भी डाउट हो या आप हमारे वीडियोस में किसी भी तरह का इम्प्रूवमेंट देखना चाहते हैं तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए। और एजुकेशनल कंटेंट के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहिए। Thank you so much.